नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि लोडेंस टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लोडेंस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और लोडेंस टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सक और यह भी डिसकस करेंगे कि लोडेंस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लोडेंस एक ब्रैंड नेम है, लोडेंस टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रोसुवेस्टिटिन होता है, लोडेंस टैबलेट 5MG, 10MG और 20MG की स्ट्रेंथ में अविलेबल है, लोडेंस टैबलेट का उपयोग शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है, लोडेंस टैबलेट शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करती है, और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाती है, बैड कोल को LDL या Low Density Lipoprotein Cholesterol भी कहते हैं और Good Cholesterol को HDL या High Density Lipoprotein Cholesterol भी कहते हैं इसके अलावा Lodens Tablet Triglycerides के लेवल को भी कम करती है Triglycerides Fat की ही एक टाइप है जो बलड में पाई जाती है शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है जिसकी वजह से नसों में बलड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पढ़ने का और लोडिन्स टैबलेट को लेने के साथ साथ कम कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट लेनी चाहिए और घीव ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए इसके अलावा regular exercise करनी चाहिए साइड एफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में लोडिन्स टैबलेट की वजह से कोई साइड एफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में लोडिन्स टैबलेट की वजह से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे सिरदर् वत्धकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज होना और कुछ व्यक्तियों में दस्थ होने की समस्या भी हो सकती है Lodens Tablet की वज़े से Blood Sugar Level अधिक हो सकता है कुछ व्यक्तियों में Lodens Tablet की वज़े से Liver Damage भी हो सकता है इसके अलावा Lodens Tablet की वज़े से शरीर की मासपेशियों में दर्द, जोडों में दर्द और कमर में दर्द आधी Side Effects भी Lodens Tablet की वज़े से हो सकते हैं अगर आपको Lodens Tablet को लेने के बाद शरीर की मासपेशियों या जोडों में बहुत तेज दर्द होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए क्योंकि ये लक्षन Rhabdomyolysis के भी हो सकते हैं Rhabdomyolysis एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मासपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं मासपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वज़े से मासपेशियों से मायोगलोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो blood में मिल जाता है, जिसकी वज़से kidney भी damage हो सकती है, वैसे rhabdomyolysis होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में loadins tablet की वज़से rhabdomyolysis भी हो सकता है, अब हम discuss करेंगे की loadins tablet को कैसे लेना recommended होता है, loadins tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में loadins 5 mg से लेकर loadins 10 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन शरीर में cholesterol की मात्रा ज्यादा होने पर डॉक्टर चार सप्ता बाद loadins tablet की डोज को बढ़ा कर loadins 20 mg से लेकर loadins 40 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं, loadins tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको loadins tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि loadins tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लिवर की कोई बीमारी होने पर loadins tablet को लेना रेक्में किया वाद.